महिलाओं का सबसे बड़ा पर्व करवा चोत देजभर में इस साल 20 अक्टुमबर 2024 को मनाया जाएगा जिसको लेकर खरगोन के बाजार में अभी से रोनक छाई है सहर में नगरपालिका के पास रोड किनारे करवा के दुगाने सज गई है बड़वानी और खरगोन के ग्रामिन छेतरों के कलाकार मा नर्मदा की पावन मिट्टी से बने करवे बेचने यहां आये हैं जिनने महिलाएं खुब पसंद कर रही है पड़वानी की कलाकार मदनगोले ने लोकलेटिन को बताया है कि हर साल करवा बेचने बड़वानी से वे खरगोन आते हैं सीजन में करीब 50,000 रुपे का कारवार होता है जिसमें मातर 20,000 रुपे मुनाफ़ा होता है और 30,000 खर्च की लागत निकलती है इस साल बाजार में करीब 20 से ज़्यादा दुकाने लगी है जहां 30 से 50 रुपे तक करवा मिल रहा है माता की फोटो 10 से 30 रुपे और छनली 30 से 50 रुपे तक बिकरी है फूजा में लगने वाली पूरी सामगरी का पेकेज 200 से 500 रुपे में मिल जाएगा मिट्टी से बने देशी करवे किस तरीके से बनाये जाते हैं आई ये कलाकार मदन से यह भी जान लेते हैं कितने दिनों में तयार कियो है करने जाएग किस तरी कि तयार किया है को इसको हम ने जाएगा मिट्जी के उपर रंग लगाया और भेले पकाते बनाते फिर पकाते फिर कलर करते कि बड़वानी सायों है करवे बेचने आए तो उसमें लाइट का चांग साफन बनाते हैं पेले पेर से अच्छे बारिक करते हैं पका लेते हैं पकाने के बाद में फिर उसके बाद में लगता है महीना वह लग जाता है और मतब कितनी लागात आजाती हैं इसकी लागट कम से कम तीस रुपे में तयार हो रहा सकता है तो हमको दस रुपे मिलना चाहिए इस बाद जेकर है चलने अब आपने नहीं नहीं लेस लगा रख इन तो नहीं दिजाना ची है तो चाहर एक मिलने वाली बुस्तक मिलें अपनों बड़ी वाली है वह जो ही यह वाली बड़ी बुस्तक यह तीस रुपें बिकना चीए लोकल लेटिंग के लिए खरगोण से दीपक पांडे की रिपोर्ट